पहला प्रश्न है, ज्ञाता, ज्ञान और ज्ञेय में क्या फर्क है? डॉक्टर प्रोफेसर वेद प्रकाश मल्होत्रा, चंडीगढ़। ज्ञाता, ज्ञेय और ज्ञान, बड़ा सिंपल सा सवाल है। आप सिनेमा हॉल में बैठे फिल्म देख रहे हो, आप फिल्म देख रहे हो, आप हो गए ज्ञाता, जानने वाले। फिल्म जो सामने स्क्रीन पे चल रही है वो हो गई ज्ञेय, जो स्क्रीन के ऊपर जिसे आप देख रहे हैं वो है ज्ञेय, उसे हम दृश्य भी कह सकते हैं, सीन। आप जानने वाले, देखने वाले, ज्ञाता, दृश्य दिखने वाला, सीन, और ज्ञान, ज्ञान ज्ञाता और ज्ञेय के बीच में जो संबंध है, communication between seeker and search. दूसरे शब्द से वैज्ञानिक भाषा में था, दूसरे भाषा में जानने वाला और ज्ञेय, ज्ञाता और ज्ञेय के बीच का संपर्क, कम्युनिकेशन, वो है ज्ञान। तुम जानने वाले सिनेमा घर में बैठे, तुम देखने वाले ज्ञाता, स्क्रीन पे चलने वाली फिल्म ज्ञेय, और दोनों का कम्युनिकेशन जिसके द्वारा देखा जाता है, जिसके द्वारा दृश्य और दर्शक दोनों में संबंध बनता है, वो है ज्ञान। बड़ा सिंपल सा सवाल है, लेकिन इसे मुश्किल भी किया जा सकता है।
हम इसे भ्रांति में भी ले सकते हैं। हम फ़िल्म देख रहे हैं, हम फ़िल्म देख रहे हैं, फ़िल्म तो हो गई गे, हम देखने वाले हो गए ज्ञाता, और जो दिख रहा है हमारे बीच का कम्युनिकेशन वो हो गया ज्ञान। लेकिन इसको अगर एंटायर स्टडी के रूप में देखा जाए तो ये शरीर, इसके भीतर बैठे हुए आप, ये आँखों के द्वारा देखा हुआ, आप भीतर बैठे हुए तमाम इंद्रियों के क्रियाकलाप को देख रहे हो। तुम भीतर बैठे हुए साक्षी देखने वाले तो हो गए ज्ञाता। ध्यान से समझ लेना, शब्द सूक्ष्म है। तुम बैठे हुए अपने भीतर तुम हो गए ज्ञाता। ज्ञान का हो रहा है तुम्हें, किस चीज का ज्ञान हो रहा है? कान के द्वारा सुन रहे हो, ये ज्ञान है। श्रवण ज्ञान है। दर्शन आंख के द्वारा देखा गया दर्शन है। मुंह के द्वारा बोला गया, जीह्वा के द्वारा प्रवचन बोलना है। नाक के द्वारा सूंघा गया स्मेल, और ये चीजें जो देखी गई वो है ज्ञान, यानी सुनना, देखना, सूंघना, स्पर्श करना, ये है ज्ञान। स्पर्श ज्ञान, श्रवण ज्ञान, दर्शन ज्ञान और उच्चारण, ये है ज्ञान। इसका आपने ज्ञान किया इंद्रियों के द्वारा, कानों के द्वारा, आंखों के द्वारा, नाक के द्वारा, जीह्वा के द्वारा, मुख के द्वारा। जो इस श्रवण को सुन रहा है, जो इस दृश्य को देख रहा है आंखों के द्वारा, कानों के द्वारा सुन रहा है, जीह्वा के द्वारा बोल रहा है, और जीह्वा के द्वारा बोला हुआ, अब थोड़ा सा गहरा देख लेना, जीह्वा के द्वारा बोला गया वो बोल भी रहा है, वो जीवा के द्वारा क्या बोला गया ये सुन भी रहा है। कानों से सुन भी रहा है और जुबां के द्वारा जो बोला गया उसे सुन रहा है। आँखों के द्वारा देख रहा है और आँखों के द्वारा जो देखा जा रहा है उसको भी वो देख रहा है। दिमाग के द्वारा सोचा जा रहा है और दिमाग जो सोचता है उसको भी देख रहा है। गहन विषय है, लेकिन ऐसे ही समझ पाओगे जब हम गहरे तलों पे आपको बताएँगे। सो ये तो सीधा सीधा ज्ञान तो आप समझ ही गए। सुनना ज्ञान, देखना ज्ञान, चखना ज्ञान, बोलना ज्ञान, सूंघना ज्ञान। जो जाना गया दृश्य, हमने ये लाइट देखी, हमने ये छत देखी, ये पंखा देखा, ये सारा सामान देखा, ये कमरा देखा, ये क्या है? गे। यानी कि जो गे है वो सीनरी है, कलाकृति, वो गे है, जाना गया। और जो देख रहा है वो ज्ञानी, ज्ञाता। ज्ञाता कह लो, ज्ञानी कह लो। ज्ञाता तुम हो, तुम ज्ञाता हो। तुम इन सभी कर्म इंद्रियों को कर्म करते हुए देख सुन रहे हो, और जो देख रहे हो वो देखना, जो सुन रहे हो ये सुनना, जो बोल रहे हो वो बोलना, ये है ज्ञान। तो अब मेरे ख्याल में समझ आ गया होगा कि तुम ज्ञानी या ज्ञाता, जो तुम देख रहे हो वो दर्शन की प्रक्रिया, और जो देखा जा रहा है ऑब्जेक्ट, वो दृश्य, वो सीनरी, वो ज्ञेय। दर्शक तुम, जो चीज दिखाई पड़ रही है वो ऑब्जेक्ट, तुम सब्जेक्ट, और जो इनके दोनों का संबंध स्थापित करता है वो प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन।
प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन, उसे ज्ञान कहते हैं। मेरी दृष्टि में इतना सा ही प्रश्न पूछा होगा, ज़्यादा गहराई मैं इस प्रश्न में देख नहीं रहा हूँ। मैंने बाहरी तल से भी आपको समझा दिया, भीतरी तल से भी आपको समझा दिया। दुर्वासा ऋषि यमुना पार एक वृक्ष के नीचे बैठे थे। प्रश्न, भगवान कृष्ण को पता था, भगवान कृष्ण दोपहर का भोजन उन्हें भेजना चाहते थे। सखियों को बुलाया, गोपियों को बुलाया, गोपियों से कहा कि प्रिय, तुम सभी भोजन के थाल ले जाओ, मेरे गुरु आए हैं, उन्हें भोजन कराओ। यमुना नदी अपने उफान पे थी, बहुत ऊंची ऊंची बह रही थी, किनारे तक आ गई थी, कोई पुल ना था। तो कृष्ण से कहने लगी गोपियां कि भोजन तुम हम खिलाएंगे आपके गुरुदेव को, लेकिन ये यमुना अपने उफान पे है, बहुत बड़ी नदी है, उफान पे नदी और कोई पुल नहीं, जाएं कैसे? ये आपके लिए भी काम आएगी बात, आपके ज्ञान, ज्ञाता और ज्ञेय के संबंध में भी इसमें बहुत गहराई है, इसलिए ध्यानपूर्वक सुनिएगा। पुल नहीं है, आपके गुरु को भोजन कराना है, यमुना नदी उफान पे है, डूब जाएंगे, गहरी बहुत है। कृष्ण कहने लगे कोई बात नहीं, तुम्हें एक मैं मंत्र बताता हूं, उस मंत्र को बोल देना, यमुना तुम्हें रास्ता दे देगी। यमुना का उफान बैठ जाएगा, शांत हो जाएगा। मंत्र क्या है? मंत्र यह है, देवियों, तुमने माता यमुना से प्रार्थना करनी है कि अगर हमारा प्रेमी प्रियतम कृष्ण, हमारा प्यारा कृष्ण बाल ब्रह्मचारी है, अखंड ब्रह्मचारी है, तो हे माँ हमें रास्ता दे दो।
गोपियाँ तो घबराई, मिल लिया रास्ता, एक दूसरे की तरफ़ देखी हँसी, ये तो डुबाने का काम कर दिया इसने। कृष्ण भगवान कहते हैं और कई बार कहते हैं कि आँखों देखी कानों सुनी तो बात गलत हो भी जाती है, लेकिन आँखों देखी बात गलत नहीं होती। और गोपियाँ जानती थी उनके ब्रह्मचर्य को अच्छी तरह से। गोपियों से भली भांति, सखियों से भली भांति उनका ब्रह्मचर्य, अखंड ब्रह्मचर्य, बाल ब्रह्मचर्य और कौन परख सकता था। कामदेव की साक्षात मूर्ति, इतना सुंदर घुंघराले बालों वाला, मन को मोह लेने वाला, सुधि को विसार देने वाला, ये मुरली को बजाने वाला कृष्ण कन्हैया बाल ब्रह्मचारी। हंसने लगी तो कृष्ण कहने लगा, हंसो मत, जाओ यमुना मैया से बोल दो, अगर अगर हमारा प्रियतम कृष्ण बाल ब्रह्मचारी है, अखंड ब्रह्मचारी है, उसने स्वप्न में भी कभी सोचा ना हो ब्रह्मचर्य को तोड़ने के बाद, तो हे माँ हमें रास्ता दे दे। लेकिन जब कृष्ण ऐसी बात कहते हैं, सच हो या ना हो, इसकी परवाह कौन करता है। चल पड़ी हाथ में भोजन की थालियाँ लेकर सौ पचास गोपियाँ पूरे पूरे थाल भरे हुए चल पड़ी यमुना किनारे। यमुना पूरी उफान पे शोर मचाती, भयंकर गर्जना। संकोचवश उन्होंने हाथ जोड़े, माता के आगे प्रार्थना की, हे मैया यमुना, हमारी विनती सुनो, हमें यमुना से पार जाना है, आपसे पार दूसरे तट पे जाना है, कृपा करो।
यमुना का उफान शांत नहीं हुआ। फिर बोली, सखियाँ, हे मैया, भगवान कृष्ण ने कहा है कि माँ तुम्हें रास्ता दे देगी, तो कृपा करके हमें रास्ता दे दो। उन्हीं के काम जा रहे हैं, उनके गुरु को भोजन करवाना है, भूखे होंगे, बहुत देर मत करो, पहले ही से हम देरी में हैं। उफान शांत नहीं हुआ। आखिरी बात गोपियां बोलना नहीं चाहती थी, शर्माती थी, लज्जा आती थी, संकोच आता था, लेकिन जब रास्ता नहीं दिया तो बोलनी पड़ी, माँ अगर हमारा प्रिय वर, अगर हमारा परम प्यारा कृष्ण बाल ब्रह्मचारी है, उन्होंने स्वप्न में भी कभी काम की बात सोचे भी नहीं, अखंड ब्रह्मचारी और बाल ब्रह्मचारी है, तो हे माँ हमें रास्ता दे दे। यमुना हट गई, उफान शांत हो गया, रास्ता बना दिया गया, लंबा चौड़ा रास्ता बना दिया गया। किंग कर्तव्य विभोर, हैरानी जनक चेतना लिए गोपियां एक एक करके यमुना से पार होकर दूसरे तट पर चली गईं। परेशान। सर्दी का महीना, माथे पर पसीने की बूंदें। ये क्या हुआ, ये कैसा चमत्कार? अब तक तो इस रंगीले ने, इस रसीले ने जिस जादू में हमें बांधा बांधा, लेकिन आज तो सब देखा सुना बेकार। ये क्या चमत्कार? आपस में बतियाती, हंसती खेलती चमत्कृत पहुँच गई। सामने दुर्वासा ऋषि समाधि मग्न आनंद की अवस्था में आनंद पान कर रहे थे।
हल्का सा खटका किया, जागे, आँखें खोली। दुर्वासा ने आशीर्वाद की मुद्रा में हाथ उठाया, देवियों कैसे क्यों आई हो? प्रभु आपका नाश्ता लेके आई, लो। अब सौ पचास गोपियाँ थाल भरे हुए एक एक करके लाइन में आती रही, दुर्वासा खाते रहे, साफ करके थाली देते रहे। एक आई, दो आई, सभी निपट गई। दुर्वासा ने डकार मारे। सभी गोपियाँ विस्मय से भरे हुए मन से, अरे ये कृष्ण तनु दुर्वासा, दुर्वासा इतने शरीर से सबल ना थे, इतना खा गया, इतनी थालियाँ भरी हुई, अनेक स्वादिष्ट तरह के व्यंजन डकार गया। आशीर्वाद दिया, कल्याण मस्तु, जाइए, सुखी रहो। प्रभु, मुनिवर, गुरुवर, जाएगा कैसे? आ तो गए। माता यमुना अपने वो उफान पे होगी, उसको लांग कैसे पाएँगे? दुर्वासा बोले, देवियों, माता यमुना से प्रार्थना कर देना हाथ बाँध के कि हमारे परम प्यारे रसीले कृष्ण के गुरु दुर्वासा पवनाहारी हैं, सिर्फ़ पवन का सेवन करते हैं, कभी कुछ नहीं खाया। जब से जन्म में कभी कुछ ही नहीं खाया, भोजन तो किया ही नहीं। उपवासी हैं यदि दुर्वासा तो हे माँ, हमें रास्ता दे दे। कुछ गोपियाँ तो गिरते गिरते बची, हद हो गई। शिष्य तो शिष्य, गुरु तो अभी खिला के हटे हैं। हड़प गया सो थाल, कहता है सदा से पौनाहार। गिरते गिरते बची, बेहोश होते होते बची गोपी। कुछ कहने की ज़रूरत नहीं थी। दुर्वासा के आगे कोई कुछ बोल पड़ता, ये कैसे संभव था? एक बार कृष्ण ने किसी बात की तोहीन कर दी। तोहीन नहीं, उनकी किसी इच्छा को पूर्ण करने में थोड़ी देरी कर दी। कोई वस्तु मंगाई थी, वो थोड़ी देरी करते हैं। दुर्वासा कहने लगे, कैसे करो, लाओ रुक्मणी को, चेहरे के ऊपर मक्खन मलो, मैं रथ में बैठता हूँ, तुम रथ खींचो, सारे शहर में से उस रथ को गुजारो, तुम्हें यही दंड है। क्रोधी स्वभाव, श्राप देने में माहिर, विख्यात, कुख्यात नहीं कहूँगा, विख्यात। कृष्ण ने बुलाया रुक्मणी को, माखन से मला अपना मुख, रुक्मणी का मुख मला, रथ बुलाया गया, रथ से खींचना है, घोड़े नहीं लगाने, और सारे फेरी लगानी है। बैठ गया दुर्वासा, एक तरफ़ रुक्मणी, एक तरफ़ कृष्ण, सारा शहर घुमाया। देखने वालों ने अजीब नज़ारा देखा, वापस आ गए। उनके क्रोध से कौन वाकिफ नहीं था, न जाने क्या कह दे, और वाक सिद्धि थी, तत्क्षण पूरा हो जाता।
प्रणाम करके वापस लौटी, लेकिन प्रणाम बाहर बाहर से हुआ, भीतर से प्रणाम ना आया। क्यों? आपको पता ही है। अभी अभी सौ थाल हड़प लिए हैं और कहते हैं माता रास्ता दे देगी, यमुना हट जाएगी, कह देना। जब से जन्मे पवनाहारी हैं, पवन का आहार करते हैं, कभी कुछ नहीं खाया। अगर हैं तो रास्ता दे दे। गई यमुना उफान पर थी। हे मां, सामूहिक प्रार्थना की कि अगर हमारे प्रियतम कृष्ण के गुरु दुर्वासा ऋषि ने हमें भेजा है, अगर हमें रास्ता दे दो, बड़ी कृपा होगी। नहीं हटी यमुना, उफान शांत नहीं हुआ। देखा नहीं हुआ उफान शांत। फिर हाथ जोड़े, मां हमें रास्ता दे दे, हमने परले पार जाना है। हमारे प्यारे कृष्ण हमें प्रतीक्षा करते होंगे, जल्दी रास्ता दे दे, हमारी प्रार्थना है। हम उनके गुरु को भोजन करा के आए हैं। यमुना ने फिर भी रास्ता नहीं दिया, टस से मस नहीं हुई यमुना। तीसरी बार हाथ जोड़ के खड़ी हो गई गोपियां, कहने लगी, माता यदि दुर्वासा ऋषि हमारे परम प्रिय, वो घुंघराले, वो रसीले केसों वाले, वो कमल नयन, वो सुंदर मूर्ति, वो बेसुध करने वाली तस्वीर, उनके गुरु दुर्वासा जब से जन्मे कभी कुछ नहीं खाया। पवनाहारी है, पवन को खाकर ही जीते हैं, पवन से ही शरीर चलता है, कभी कुछ खाए नहीं है। तो हे माँ कृपा कर दे, हमें रास्ता दे दे, हमने परले पार जाना है। माँ यमुना हट गई, रास्ता दे दिया गया, खूब रास्ता दे दिया गया, गोपियां गुजर गईं, लेकिन दिमाग चकरा गया, हद हो गई। शिष्य कहता बाल ब्रह्मचारी, गुरु सो थाल हड़प गया पवनहारी। दिमाग खराब हो गया। ये आध्यात्म की बातें हैं। लाखों ही पंडित, करोड़ों ही सियाने, खुदा की बातें तो खुदा ही जाने। चली गई, सोच रही थी, लेकिन सोचने का क्या फायदा, जो बात समझ में आती ही नहीं, जो बात सोचने में आती ही नहीं, उसको लाख सोचते जाओ। जो बात दवा से हो न सके वो बात दुआ से होती है। इनके गहरे अर्थों को समझना। जो बात दवा से हो न सके, तुम चाहते हो अपनी बुद्धि से इस समस्या को हल करना, दवा, दवा बुद्धि से बनती है, बुद्धि दवा की खोज करती है। जो बात दवा से हो न सके, वो बात दवा से होती है, वो समर्पण से हो जाती है। जो बात दवा से हो न सके, वो बात दुआ से होती है। जब कामिल मुर्शिद मिलता है तो बात खुदा से होती है, खुदा से बात होती है। जब कामिल मुर्शिद मिलता है। सोचे सोच न हो वही, ये सोचे लख बार। चुप्पे चुप न हो वही, जे लाए रहा लिवतार। भुखियाँ भुख न उतरी, जे बन्ना पूरियाँ पार। पुरियाँ पार सहस सियाणपा लख होवे, एक न चले नाल। तुम्हारी सियाणप, तुम्हारी बुद्धि काम नहीं देती। बुद्धि को एक तरफ रख देना होता है। क्या करोगे? दुर्वासा सो थाल खा के उन देवियों से कह देते हैं, कह देना, लड़ाओ दिमाग। कृष्ण महाराज रचाती हैं, कहते अखंड ब्रह्मचारी। ये बात कहाँ की करते हैं? ये राज क्या है? तो बाबा नानक कहते हैं कि ये तुम्हारी समझ से परे की बात है, इसको खोपड़ी से हल न करना। संतत्व के वचन जो व्यक्ति बोले उसको बुद्धि से तोलने की चेष्टा मत करना। मुझे बहुत व्यक्ति कह देते हैं कि बाबा मुझे समझ में आ गया, मैं समझ जाता हूँ। मैं रोकता हूँ कि रुक, फिर आना पड़ेगा। क्यों बाबा? क्योंकि तुझे समझ में आ गया, वो चीज समझ में आ गया जो समझ में आता ही नहीं, इसीलिए फिर से आना पड़ेगा।
दिले नादां तुझे हुआ क्या है? दिल हार जाता है, दिल छटपटाता है जब बुद्धि के पास कोई हल नहीं होता। बुद्धि समर्पण करती है तो मसला हल होता है, जब बुद्धि समर्पण नहीं करती तो दिल में दर्द होता है। दिले नादां तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है? ये क्यों नहीं हल होता मसला, ये क्या है, ये क्या हो गया? ये हमारे सामने सो थाल खा गया और पौना हारी, और ये गोपियों के साथ रोज महारास रचाता है, अखंड ब्रह्मचारी बाल ब्रह्मचारी। तो दिल कहाँ चैन पाएगा जब उसकी समस्या उलझी की उलझी रह गई और बुद्धि उसे सॉल्व करने में लगी रही तो सॉल्व तो न हो पाएगा। दिले नादां तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है? हम हैं मुश्ताक और वो बेजार, हम हैं मुश्ताक और वो बेजार, या इलाही ये माजरा क्या है, या इलाही ये माजरा क्या है? हम क्या देख रहे हैं? अरे चट कर गया ये सो थाल और कहता है पवना हारी, और कहता बोल देना यमुना से, अगर दुर्वासा पवना हारी है मां रास्ता दे दे, वो रास्ता दे देती है। हम हैं मुश्ताक और वो बेजार, या इलाही ये माजरा क्या है? ये इलाही के ऊपर ही छोड़ना पड़ेगा, तुम्हारी बुद्धि काम ना कर पाए। या इलाही ये माजरा क्या है, तू ही बता।
जबकि तुझ बिन नहीं, जबकि तुझ बिन नहीं कोई मौजूद, जबकि तुझ बिन नहीं कोई मौजूद, फिर ये हंगामाए खुदा क्या है? क्यों हंगामा करते हो खुदा का, जब तुम खुद ही खुदा हो? सो थाल का गए और पवना आ रही। या इलाही ये माजरा क्या है, जबकि तुम बिन नहीं यहाँ कोई, जबकि तुम बिन नहीं यहाँ कोई, फिर ये हंगामाए खुदा क्या है? क्यों हंगामा कर रखा है खुदा के नाम पे, जब तू ही है? जब तुम बिन नहीं कोई, तो फिर ये हंगामाए खुदा क्या है? या इलाही ये माजरा क्या है? बुद्धि जहां हार जाए, बुद्धि जहां अपने आप को समर्पित कर दे, कर दे शब्द भी भाषा में ही आएगा, बुद्धि समर्पित हो जाए, यहां बुद्धि समर्पित हो जाती है। देख लिया, सामने देख लिया, खुद अपने हाथों से खिला के आए, खुद कृष्ण रोज महारास रचाए। एक अखंड ब्रह्मचारी, बाल ब्रह्मचारी, और दूसरा बाल पौनाहारी। या इलाही ये मामला क्या है? अब इसको हल क्या करोगे? मैं हंसा करता हूं, मेरे प्रवचन कम लंबे होते हैं, लोगों के कमेंट ज़्यादा बड़े होते हैं, और कमेंट करते करते लिख देते हैं कि मेरी दृष्टि में मेरा मानना है, जानना कुछ नहीं। और मैं सदा कहता हूँ कि मानो कुछ भी ना जानो, मानने से कुछ न होगा, वो परम प्यारा न मिलेगा, वो फूल न खिलेगा, शांति का वो उपवन न महकेगा, जब तक तुम जानोगे नहीं। और तुम हो कि मानते ही चले जाते हो। तुमने ईश्वर को अलजबरा का फार्मूला समझ लिया है, A is equal to seven, बस मान लो, हल कुछ नहीं होता। यद्यपि तुम सदा ही हल कर दिया करते हो, लेकिन हल कुछ नहीं होता। किसी बात का तुम्हारे पास जवाब नहीं, यद्यपि सब बातों का जवाब तुम दे देते हो। गई गोपियाँ कृष्ण के चरणों में लौट गई, आँखों में अश्रुधारा। बोली, हे सखा, हमें क्षमा कर दो। हम जो समझे बैठे थे वो झूठ था। आज पता चला कि कानों देखा कानों सुना तो झूठ हो ही जाया करता है, आँखों देखा भी झूठ हो जाया करता है। प्रियतम, आज आँखों देखा झूठ हो गया। चरणों में लोट पोट, कहाँ ढूंढें उसे, क्या है वो? कोई खोपड़ी काम नहीं करती। छुप गयो फिर एक तान सुना के कहाँ गयो? एक बान चला के कहाँ गयो? एक बान चला के छुप गयो फिर एक तान सुना के कहाँ गयो एक बान चला के कहाँ गयो एक बान चला के। गोकुल ढूंढा मैंने, मथुरा ढूंढे। गोकुल ढूंढा मैंने, मथुरा ढूंढी। कोई नगरिया ना छोड़ी रे। सुध बिसरा गयो मोरे। वो काला एक बांसुरी वाला, वो काला एक बांसुरी वाला। सुध बिसरा गयो मोरी रे। माखन चोर वो नंद किशोर जो। माखन चोर वो नंद किशोर जो। कर गयो मन की चोरी रे। सुध बिसरा गयो मोरे। वो काला एक बांसुरी वाला। कहाँ गयो? एक बाण चला गया।
छुप गयो फिर एक तान सुना के। गोकुल ढूंढा मैंने मथुरा ढूंढी। कोई नगरिया ना छोड़ी रे। सुध बिसरा गयो मोरी रे। वो काला एक बांसुरी वाला। माखन चोर वो नंद किशोर जो। कर गयो मन की चोरी रे। सुध बिसरा गयो मोरी रे। वो काला एक बांसुरी वाला। कृष्ण ने चोर शब्द को महिमा मंडित कर दिया। गोपियाँ उसके चरणों में लोट पोट। क्या करें? कहाँ जाएँ? ये क्या अजूबा हुआ? या इलाही, ये माजरा क्या है? लेकिन ये माजरा सुलझेगा तब खोपड़ी रख दोगे जब। सर्वधर्मान् प्रत्यज्य मामेकं शरणं व्रज। सभी धर्मों को छोड़ के। हे अर्जुन, मेरी शरण में आ जा। अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुच। मैं तुझे सभी प्रकार के दुखों से मुक्त कर दूँगा। क्या करोगे इनका? नास्तिकता धरी की धरी रह जाती है।
मैं अपनी ऑटोबायोग्राफी में एक अपने जीवन की घटना बताई। मैं बड़ा नास्तिक हुआ करता था। साइंस का स्टूडेंट, वैज्ञानिक बोध, वैज्ञानिक सोच, जो भी कुछ सोचता एनालिसिस करके सोचता। और वो दिन आया जिस दिन मैं गाड़ी में सवार था और किसी ने मुझे गाड़ी के भीतर धक्का दे दिया। नहीं तो मैं आज आपके सामने बोलने ना आता, आप मेरा शरीर ना देख पाते। हम है मुश्ताक और वो बेजार, हम है मुश्ताक और वो बेजार, या इलाही ये माजरा क्या है। धन्यवाद।